Hello and welcome to TV का पटाखा। दोस्तों, आपको बता दें, Serial Anupamaa में लीड एक्ट्रेस का किरदार निभाने वाली अदाकारा anupama यानी कि Rupali Ganguly के खराब हो रही हैं उनके प्यारे से छोटे बेटे के साथ रिश्ते। जी हाँ, आखिर सीरियल की वजह से किस तरह से उनकी असल जिंदगी में गिर चुकी है एक बहुत बड़ी गाज। क्या है ये पूरी खबर, बताएंगे आपको सब कुछ पूरे विस्तार से। लेकिन इससे पहले चैनल को आप ज़रूर सब्सक्राइब करें, बेल आइकन को दबाना आप बिल्कुल ना भूलें। दोस्तों, आपको बता दें कि हाल ही में Rupali Ganguly का जो सीरियल है यानी कि anupama, भले ही वो टीवी इंडस्ट्री का नंबर वन सीरियल क्यों ना हो, चाहे anupama घर घर की बहुरानी और बेटी क्यों ना बन चुकी हो, इस सीरियल में एक बहुत ही अनोखा ट्रैक चल रहा है। जी हाँ, एक ऐसा ट्रैक जिसमें माँ और बेटी का एक रिश्ता दिखाया हुआ है। इसमें आप साफ तौर से एक चीज़ देख पाएंगे जहां पे anupama अपने एक्स ससुराल वालों की वजह से अपनी नई छोटी अनु उनकी बेटी पर ध्यान नहीं दे पा रही। ऐसे में उनकी बेटी उनसे दूर होती जा रही है। ये कहीं ना कहीं उनकी रियल लाइफ से जुड़ता हुआ ट्रैक है। इसीलिए anupama का एक इंटरव्यू सामने आया है जिसमें anupama इस बारे में बता रही हैं कि वो इस ट्रैक को बहुत ही नेचुरल वे में कर रही हैं, क्योंकि ये कहीं ना कहीं उन्हें उनकी रियल लाइफ से जोड़ रहा है। आपको बता दें, Rupali Ganguly का बेटा यानी कि रुद्रांश बिल्कुल भी अपनी मम्मा के Serial Anupamaa को पसंद नहीं करता। रुद्रांश ने एक बार ऑन कैमरा आकर एक रियलिटी शो में रुद्रांश आया था, जहां पे आकर उसने कई सारी बातें बोली थी। वो कहीं ना कहीं उस दौरान भी अपनी मां से नाराज नजर आया था। जब वहां पर अमान मलिक और साथ ही साथ अर्जुन बिजलानी यानी कि शो के होस्ट ने जब रुद्रांश से सवाल किए थे, तब उन्होंने साफ कह दिया था कि उन्हें ये सीरियल नहीं पसंद, क्योंकि उन्हें लगता है कि मम्मा अपने परिवार से ज़्यादा उन दूसरे परिवार वालों को ध्यान देती हैं। आखिर बच्चा छोटा है, वो जो देखता है उसे ही सही समझ लेता है। लेकिन दोस्तों, वो हर बार ही अपनी माँ Rupali Ganguly के बारे में कुछ ना कुछ नेगेटिव बोल रहा था कि मम्मा जब घर पर आती है तब भी फ़ोन पर लगी रहती हैं। वेल, आपको बता दें कि Rupali Ganguly भी अपने शेड्यूल से कहीं ना कहीं परेशान है, क्योंकि अपने शेड्यूल की वजह से वो अपने घर परिवार पर, अपने बेटे पर ध्यान नहीं दे पा रही। उनके बेटे रुद्रांश को भी मम्मा से ज़्यादा अपने पिता से लगाव है और उनकी अटैचमेंट मम्मी से कहीं ना कहीं कम होती जा रही है। इसीलिए वो इस ट्रैक के ज़रिए हर एक पेरेंट को ये बताना चाहती है कि आपकी प्रायोरिटी आपके बच्चे होते हैं, जब वो छोटे होते हैं तो उनको खास ध्यान देना चाहिए। वेल, आप क्या कहेंगे इस पर, हमें अपने व्यूज़ कमेंट करके ज़रूर बताएं। वीडियो को लाइक और शेयर करना आप ना भूलें।